Bharat के जो कोस्ट गार्ड्स हैं उन्होंने जी गुजरात के साहिल पर एक बोट जो है, एक कश्ती जो है पाकिस्तान की, उसको पकड़ा है। 600 करोड़ रुपए की जो है वो ड्रग्स उसके अंदर थी।
गुजरात से आतंकवाद विरोधी दस्ते यानी एटीएस और नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो यानी एनसीबी ने ज्वाइंट ऑपरेशन के जरिए 86 किलो ड्रग्स बरामद किया। बाजार में इसकी कीमत करीब 602 करोड़ रुपए आंकी गई है।
ग्वादर में धमाका और फायरिंग की आवाजें, जीपीए कम्प्लेक्स के अंदर शदीद फायरिंग का सिलसिला भी जारी है, ऐसी खबरें सामने आ रही हैं।
पाकिस्तानी पोस्टों पे अटैक कर दिया। और सुनने में ऐसा आ रहा है, क्योंकि पाकिस्तानी सोशल मीडिया डिस्कस कर रहा है कि पाकिस्तानी फौज कई जगह से दोस्तों भाग गई है, कई जगह से उन्होंने वही अपना पुराना काम जो है सरेंडर वाला वो धंधा भी उन्होंने शुरू करा,
14 के करीब लोग जो है वो अरेस्ट किए गए हैं, वो ड्रग्स जो है उसको कब्जे में लिया गया है भारत की पुलिस की तरफ से।
क्योंकि पाकिस्तान का ये ना, अगर तुम हम पे हमला करोगे, तुम हमारे साथ जंग करोगे, तो फिर पाकिस्तानी फौज सरेंडर कर देगी इंशाअल्लाह।
इंडियन इलेक्शन 2024 इन्हें दुनिया के सबसे बड़े और सबसे अहम इंतखाबात समझा जा रहा है। उसकी वजह यह है कि narendra modi साहब जो दो बार वज़ीर आज़म रह चुके हैं, वो नाकाबिल शिकस्त समझे जा रहे हैं कि अब की बार तो 400 से ज़्यादा सीट्स ले जाएंगे ये लोकसभा की।
ये दहशतगर्दी के जो वाक़यात हैं उसमें तो आपको पता है कि पाकिस्तान में हालिया महीनों के काफ़ी इजाफा हुआ है।
अब इनको पड़ रही है मार। पाकिस्तान के बारे में ना थोड़ा बहुत मेजर भी जानता है, इनको जितना कूट के रखोगे इतना खुश।
पाकिस्तान की कोशिश है कि भारत के साथ ट्रेड दोबारा से शुरू की जाए, लेकिन अभी हम लोग बात ही कर रहे थे, मतलब ये कि अभी पाकिस्तान के अथॉरिटीज और पाकिस्तान के पॉलिटिशियंस और पाकिस्तान के पॉलिसी मेकर्स अभी ये प्लान कर ही रहे थे कि हम भारत के साथ क्या बात करें और भारत को किस तरह से इस बात के ऊपर तैयार किया जाए कि हम ट्रेड करना चाहते हैं। लेकिन इतनी देर में कुछ लोगों ने पाकिस्तान से ट्रेड शुरू भी कर दी, और कैसे कर दी, और ये भी बात है कि भारत को भी इस बारे में पता लग गया, तो भारत को ये बात पता लग गई और हमारे से ट्रेड शुरू हो गई। वो कैसे, मैं आपको बता रही हूँ ना, सब्र किया करें जरा। जी हाँ, तो मैं आपको ये बता रही थी कि ये पिक्चर भी जो आप देख रहे हैं, कहा यह जा रहा है कि जी भारत के जो कोस्ट गार्ड्स हैं उन्होंने जी गुजरात के साहिल पर एक बोट जो है, एक कश्ती जो है पाकिस्तान की, उसको पकड़ा है और उसके अंदर से तकरीबन 6 करोड़ रुपए, जी हाँ 600 करोड़ रुपए, 6 करोड़ रुपए क्या होते हैं, कुछ भी नहीं होते, 600 करोड़ रुपए की जो है वो ड्रग्स उसके अंदर थी। और उसी में जो है वो तकरीबन कितने लोग बताए जा रहे हैं, 14 के करीब लोग उस बोट में थे। ये जो आपको नजर आ रहे हैं, काउंट कर लीजिए खुद ही कितने, मेरे ख्याल 2-4 ज्यादा ही निकलेंगे, कम नहीं होंगे 14 से। जी हाँ, 14 के करीब लोग जो है वो अरेस्ट किए गए हैं, वो ड्रग्स जो है उसको कब्जे में लिया गया है भारत की पुलिस की तरफ से। और अब डिटेल्स देखते हैं कि जैसे जैसे डिटेल्स आएंगी हम आपको बताएंगे। लेकिन भाई पाकिस्तानियों, मतलब क्या कर रहे हो, अभी तो हमारी बातचीत ही चल रही थी और आप लोग मतलब ड्रग्स लेके पहुंच भी गए, ड्रग्स ले लो, ड्रग्स ले लो वाले। तो नहीं, ऐसा नहीं होता। अभी इतनी जल्दी आप लोगों ने ड्रग्स लेके नहीं जानी थी, अभी पहले उनको हाँ तो करने दीजिए कि ट्रेड करनी है और फिर हम सोचेंगे कि हमने क्या भेजना है। लेकिन बस हमारे यहाँ इतने उतावले बैठे हुए ना कि मुझे समझ में नहीं आता कि ये लोग उतावले ज्यादा हैं कि बावले ज्यादा हैं, कि अभी हम डिसाइड नहीं कर पा रहे, भारत से बात करनी है, भारत हमें ओके करेगा तो हम जाएंगे ना कोई चीज लेकर, मतलब जो भी ले जाना है आप लोगों ने, मैं समझ सकती हूँ, लेकिन इतना क्या उतावलापन है कि अभी हमने बात भी नहीं की, अभी हम आपस में ही बातें कर रहे हैं कि नहीं भारत के साथ ट्रेड करनी है, भारत के साथ ट्रेड दोबारा शुरू करना है, भारत के साथ बिजनेस करना है, कि आप लोग जो है वो 600 करोड़ के जो है ड्रग्स लेके पहुंच गए। और वो भी इतने मतलब एक्टिव बैठे हुए थे भारत की तरफ से लोग कि उन्होंने धड़ पकड़ लिया इन लोगों को।
रहते हैं पाकिस्तानियों को, उनका काम है ठोकना। वो गए पाकिस्तानियों को ठोका, आ गया, वो फिर गए ठोका, आ गया, उन्होंने फिर मारा इनको, कितने लोगों को फड़का दिया। अब पाकिस्तान जो है, पाकिस्तान का गला सूखना शुरू। पाकिस्तान क्यों कर रहा है ऐसा और पाकिस्तान आपके ऊपर जवाबी कार्रवाई क्यों नहीं कर रहा? एक तो इनके पास पैसे नहीं है, दूसरा इनके पास कलेजा नहीं है, दम नहीं है, हिम्मत नहीं है पाकिस्तानियों में। ये जितने भी लाहौरी हैं, Pakistani Punjabi, right, these are big talkers. आप इनकी फिल्में देखिए, आप इनकी कुछ भी चीज देखिए, आपको तो हमें पता है तुम्हें नहीं लड़ना यार, तुम कौन सी नई बात बता रहे हो। ये कंफ्यूज हो गए कि भाई असी भी मुसलमान ते तुसी भी मुसलमान, फिर अटैक क्यों है? फिर बोला असी भी मुसलमान ते तुसी भी मुसलमान। अब ये कह रहे हैं कि असी ते मुसलमान ते तुसी शैतान। ये स्टोरी सुना रहे हैं। ये अच्छे लोग हैं, घटिया सी कैटेगरी के बी ग्रेड लोग हैं। उसने बोला मारो इनको, तो स्नेक्स इन your backyard, यही बोलती है वो, snakes in your backyard. Hillary Clinton कहती है कि अगर तुम अपने घर के पीछे सांप पालोगे और तुम ये सोचोगे कि वो सांप सिर्फ तुम्हारे दुश्मन को काटे, तो बेटा जी ऐसा होगा नहीं, वो सांप तुम्हें भी काटेगा, क्योंकि सांप की फितरत है काटना। ये हिलरी क्लिंटन पाकिस्तान आई थी और पाकिस्तान आके इन सब के जर्नलिस्ट के सामने उसने स्टोरी सुनाई इनको, एक सांप वाली कहानी कि बेटा बहुत पहले की बात है, एक सांप था और उसने काट लिया। उसने पूरी स्टोरी समझाई स्नेक्स इन your backyard की। आप पढ़िएगा इंटरनेट पे, आपको मजा आ जाएगा, आप वीडियो को पता लग जाएगा स्नेक्स इन your backyard वाला। लेकिन पाकिस्तानी नहीं माने। पाकिस्तानी ये पता है, ये ओवर स्मार्ट कौम है, खास तौर से लाहौरी जो है ना, ये ओवर स्मार्ट बनते हैं और फिर इनको जूते पड़ते हैं।
भारत चेंज हो गया। अगर narendra modi 400 सीटें लेके पावर में आ रहे हैं तो क्या ख्याल है वो आपका इंतजार कर रहे हैं कारोबार करने के लिए? जो आपके साथ क्रिकेट नहीं खेलना चाहते, जो आपके साथ पीपल टू पीपल कांटेक्ट नहीं करना चाहते, जो आपको वीज़े नहीं देते और वो चाहते हैं कि आप ना इंडियंस पाकिस्तान पहुंचे ना आप उनके जो कंसर्न्स हैं वो अपनी जगह पे मौजूद हैं। सो पाकिस्तान के जो था, अब होता क्या है, पाकिस्तान के मुंह में आता है पानी, पानी क्यों ना आए?
पानी क्यों ना आए? अभी हाल ही में आपको याद होगा कि यूरोपियन फ्री ट्रेड एसोसिएशन जो है उसकी और जो चार यूरोप के ममालिक हैं, स्विट्ज़रलैंड, नॉर्वे, आइसलैंड और वगैरह, इन्होंने आपस में जो है वो इनकी और भारत की जो है वो 15 वर्ष की 100 अरब डॉलर की सरमायाकारी का मुआहदा हुआ है। सारी दुनिया तो भारत में आके तो मुआहदे कर रही है। और मज़े की बात है, ये जो मुआहदा भारत के साथ हुआ था ये 16 बरस से पिछले जारी था। ठीक है जी, सो ये वो आसान काम नहीं है। भारत भी बड़ी टफ लाइन लेता है। भारत ने ऑस्ट्रेलिया और यूएई के साथ भी जो फ्री ट्रेड एग्रीमेंट्स हैं वो किए हुए हैं, और इंग्लैंड के साथ कई दिनों से वो लगे हुए हैं, कई महीनों से लगे हुए हैं, जो कि सुनने में आ रहा है आखिरी मरहलात में पहुंच गए हैं, आखिरी फेजेस में है।
And this is something which is very interesting, क्योंकि पहले जो हिट्स होते थे on the army units और the other units that were there around the place. ये हिट जो हुआ है ये कोस्ट गार्ड के ऊपर हुआ है, कोस्ट गार्ड एम्प्लॉइज के ऊपर। Now this is very interesting. अगर कोस्ट गार्ड है that means port के पास जा रहा है। So this is very interesting. एक ग्रेनेड अटैक हुआ, ठीक है, जहां पर ये कोस्ट गार्ड का इनका इनका सेटअप है, इनका अरेंजमेंट है, वहां पर इन लोगों ने जाके अटैक करा है, कहीं पेट्रोल एरिया में जाके अटैक करा है। Now one of the things that we need to understand, ये काफी टाइम से हम लोग चीजें बोल रहे हैं कि बलोचिस्तान जो है is gonna become the centre of the great game. ठीक है, बलोचिस्तान एक ऐसी जगह है जहां से आपको एक्सेस मिलेगा। पाकिस्तान में जो एक इंपॉर्टेंट जगह थी जहां से पाकिस्तान अपने आप को स्ट्रेटेजिकली बड़ा सेंट्रल बोलता था, वॉज कराची। अब चाइना की गोदी में जाके बैठ के इसने बलोचिस्तान के अंदर ग्वादर भी बनवा दिया। ग्वादर बन गया तो अभी Gwadar is now becoming a centre of attention कि भाई जिसके पास अगर बलोचिस्तान का कंट्रोल रहेगा वो ग्वादर और अंदर के ways into Afghanistan, into Central Asia वो कंट्रोल कर पाएगा। ये चीज मैंने आपको पहले भी बताई है कि there are two drone bases that are there of the Americans in Balochistan. Balochistan में इस टाइम पे ये ऑपरेशंस चल रहे हैं और अफगानिस्तान से काफी रिपोर्ट्स आती हैं कि ड्रोन्स ओवरफ्लाइट हो रही हैं और उनको पता नहीं है कौन सी कंट्री के हैं।